सबसे पहले important article world government summit के बारे में है। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट को देखो इस्टाब्लिश किया गया था दो हज़ार तेरह में। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई, यू ए ई में। ये एक प्रकार से नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एन जी ओ है। दो हज़ार तेरह के बाद से ही हर साल वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट की एनुअल गैदरिंग होती है। कहाँ पे? दुबई में, दस February के आसपास। और अभी कंटेक्स्ट ये है, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट की सातवीं गैदरिंग ऑर्गेनाइज हुई दुबई में। हम और ज़रा डिटेल से डिस्कस करें ये वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट है क्या। ये देखो एक प्रकार से नॉलेज नेटवर्क है। जो एनुअल गैदरिंग होती है वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट की, इसमें विभिन्न देशों के representatives, policy makers, experts, human development के जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये सब लोग पार्टिसिपेट करते हैं और आपस में चर्चा होती है। तो ये समिट एक प्रकार से एजेंडा तय करता है, फ्यूचर में विभिन्न देशों में जो गवर्नमेंट्स आएंगी वो गवर्नमेंट्स कैसे इनोवेशन और नॉलेज का इस्तेमाल कर सकती हैं जो यूनिवर्सल चैलेंजेस हैं उनको सोल्व करने के लिए और लोगों का जीवन और ज़्यादा आसान बनाने के लिए। तो ये हमने डिस्कस किया वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट के बारे में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल कुसुम स्कीम के बारे में है। पूरा नाम है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान। देखो वैसे ये स्कीम सरकार के द्वारा पिछले साल अनाउंस की गई थी, लेकिन अप्रूवल इस स्कीम के लिए अभी भी नहीं मिला है, यानी अभी भी सरकार इस स्कीम को फॉर्मुलेट करने में लगी हुई है। इम्प्लीमेंटेशन इस स्कीम का स्टार्ट अभी नहीं हुआ है। है क्या मकसद क्या है इस स्कीम का? देखो इस स्कीम की सहायता से ग्रास रूट लेवल पे सोलर एनर्जी प्रोड्यूस की जाएगी। कैसे? किसानों को फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी ताकि किसान सोलर पंप्स को परचेज कर सकें और ऑलरेडी जो ट्यूबवेल्स हैं उनको भी सोलराइज किया जा सके, इसके लिए भी सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी सरकार के द्वारा। फॉर एग्जांपल देखो, अगर नया सोलर पंप परचेज करना है तो किसान को देना पड़ेगा सिर्फ दस परसेंट पैसा, सिक्सटी परसेंट पैसा दिया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा और बाकी थर्टी परसेंट पैसा दिया जाएगा स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। दस परसेंट कॉस्ट पर फार्मर्स जो हैं वो सोलर पंप को परचेज कर सकते हैं। बेनिफिट्स इसके काफ़ी सारे होंगे। एक तो देखो किसानों को डीजल नहीं खरीदना पड़ेगा अगर सोलर एनर्जी से उनका ट्यूबवेल चलेगा। दूसरा, बड़े लेवल पे सोलर एनर्जी को प्रोड्यूस किया जा सकेगा। इवन किसानों को देखो इनकम सपोर्ट भी मिलेगा। अगर किसान सोलर पंप की सहायता से एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं तो किसान उस इलेक्ट्रिसिटी को बेच सकेंगे डिस्कॉम्स को, यानी जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन वाली कंपनीज हैं उनको एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी बेची जा सकेगी किसानों के द्वारा, अगर उनके द्वारा सोलर पंप्स की सहायता से एडिशनल इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। और इसके लिए डिस्कॉम्स को भी यानी इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को भी मदद दी जाएगी सरकार के द्वारा कि वो किसानों के द्वारा जो एडिशनल इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की गई है उसे परचेज करें। बाकी तो देखो इस स्कीम में काफ़ी सारा डेटा है, जैसे जो बैरन लैंड है, अनुपजाऊ भूमि, इनफर्टाइल लैंड, वहाँ पे दस हज़ार मेगावाट के सोलर प्लांट्स इस्टाब्लिश किए जाएंगे इसी स्कीम के अंतर्गत, और सत्रह लाख पचास हज़ार सोलर पंप्स का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। ये डेटा आपको इतना गहराई से याद रखने की आवश्यकता नहीं है। मेनली ये याद रखिएगा कुसुम स्कीम है किसके बारे में, सोलर पंप्स डिस्ट्रीब्यूशन से संबंधित है कुसुम स्कीम। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल देखो, dam rehabilitation and improvement project से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? इंटरनेशनल डैम सेफ्टी कॉन्फ्रेंस दो हज़ार उन्नीस स्टार्ट हुई कल भुवनेश्वर उड़ीसा में, और दो दिन चलेगी ये कॉन्फ्रेंस, तेरह February और चौदह February. देखो मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज के द्वारा ये प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट किया जा रहा है, dam rehabilitation and improvement project यानी ड्रिप। किसकी सहायता से? वर्ल्ड बैंक की सहायता से। सेंट्रल वाटर कमीशन की एक ऑर्गेनाइजेशन है सेंट्रल डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है सेंट्रल डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन, ये एक कंसल्टिंग फर्म की असिस्टेंस के साथ इस पूरे प्रोजेक्ट को कोऑर्डिनेट कर रही है, पूरे प्रोजेक्ट की इंप्लीमेंटेशन को सुपरवाइज कर रही है। मकसद क्या है इस प्रोजेक्ट का? मकसद देखो ये है, हमारे देश में हमारे देश में कई सिलेक्टेड डैम्स की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करना और सेफ्टी भी इंश्योर करना। इसके अलावा एक ऑब्जेक्टिव ये भी है, डैम सेफ्टी को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए हमारे देश में जो इंस्टीट्यूशनल सेटअप है, चाहे वो स्टेट लेवल पे हो या फिर सेंट्रल लेवल पे हो, उस इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म को, इंस्टीट्यूशनल सेटअप को मजबूत बनाना। तो ये दो ऑब्जेक्टिव्स हैं ड्रिप के यानी dam rehabilitation and improvement project के। दो हज़ार बारह में इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था और अभी कई सारे स्टेट्स में ये प्रोजेक्ट चल रहा है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, इन स्टेट्स में ये प्रोजेक्ट चल रहा है और फोकस किया जा रहा है एक सौ सोलह डैम्स पर। नीचे कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। International development association fund provide कर रहा है इस प्रोजेक्ट के लिए। देखो कंफ्यूज मत होइएगा, कहीं आपको ऐसा लगे कि पहले तो वर्ल्ड बैंक बोला, अब इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन बोला। इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन जो है वो वर्ल्ड बैंक का एक आर्म है।
ब्रांच आप कह सकते हो। वर्ल्ड बैंक ग्रुप की पांच ऑर्गन्स हैं, International Bank for Reconstruction and Development, उसके बाद International Development Association, International Finance Corporation, Multilateral Investment Guarantee Agency और सबसे लास्ट में International Centre for the Settlement of Investment Disputes. ये पांच ऑर्गन्स हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप के। और छः साल चलना था ये प्रोजेक्ट, दो हज़ार बारह में स्टार्ट हुआ था, तो शेड्यूल टाइम से डिले चल रहा है। शेड्यूल के हिसाब से जून दो हज़ार अठारह में इस प्रोजेक्ट को ख़त्म हो जाना था, लेकिन अभी भी ये प्रोजेक्ट कंटिन्यूड है। अब एक क्वेश्चन आप देख लीजिए ड्रिप के बारे में। तीन स्टेटमेंट्स हैं, तीन स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़िए। क्या ये South Asia Network on Dams Rivers People इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एडिड प्रोजेक्ट है? दूसरा, ये प्रोजेक्ट रन किया जा रहा है कई सारे स्टेट्स में इंक्लूडिंग महाराष्ट्र। तीसरा, इस प्रोजेक्ट का एम ये भी है हमारे देश में डैम्स की स्ट्रक्चरल सेफ्टी और ऑपरेशनल एफिशिएंसी को मजबूत बनाने के लिए जो इंस्टीट्यूशनल सेटअप है उसे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना। तो तीन स्टेटमेंट्स में से बताइए कौन सी स्टेटमेंट सही है, कौन सी गलत है। पहली स्टेटमेंट गलत है, नो डाउट, वर्ल्ड बैंक या फिर इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन द्वारा ये एडिड प्रोजेक्ट है। दूसरा, महाराष्ट्र में इस इस प्रोजेक्ट को रन नहीं किया जा रहा है, सात स्टेट्स में रन किया जा रहा है एग्जैक्टली झारखंड, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु और उत्तराखंड। महाराष्ट्र का नाम कहीं नहीं है। और तीसरी स्टेटमेंट जनरल है, सही स्टेटमेंट है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी, थ्री ओनली। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल क्राइंग कीलबैक के बारे में है। ये देखो, स्नेक की एक नई स्पीसीज है जिसको डिस्कवर किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। गुवाहाटी के रिसर्चर्स ने स्नेक की इस नई स्पीसीज को डिस्कवर किया अरुणाचल प्रदेश में। और नाम क्राइंग कीलबैक क्यों है? नाम देखो क्राइंग कीलबैक इसलिए है क्योंकि ये जो सांप मिला है इस सांप की आईज के नीचे एक ब्लैक कलर का स्पॉट है, तो ऐसा लगता है कि जैसे ये सांप रो रहा है, तो इसी वजह से नाम रखा गया है सांप की इस नई स्पीसीज का क्राइंग कीलबैक। बाकी स्नेक्स की जो नॉन स्पीसीज हैं उन सब से अलग हैं क्राइंग कीलबैक के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे सर पर एक हल्के पीले रंग की स्ट्रिप है, मतलब इस प्रकार के काफ़ी सारे ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो बाकी स्नेक्स की नॉन स्पीसीज से अलग हैं। तो अगर यू पी एस सी पूछती है क्राइंग कीलबैक स्नेक हाल ही में डिस्कवर किया गया था कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल मोहर रिजर्वर प्रोजेक्ट के बारे में है। देखो ये प्रोजेक्ट छत्तीसगढ़ में इस्टाब्लिश किया जा रहा है दो रिवर्स के कन्फ्लुएंस पे। कौन कौन सी रिवर्स? एक तो है दंगड़ और दूसरा है दालेकासा। ये दो रिवर्स जहां पे मिलती हैं उस कन्फ्लुएंस पे ये प्रोजेक्ट इस्टाब्लिश किया जा रहा है। लेकिन कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई है इस प्रोजेक्ट के ऊपर। क्यों? आरोप ये लगता है छत्तीसगढ़ सरकार ने ग्रीन क्लियरेंस यानी इन्वायरमेंट अथॉरिटी से क्लियरेंस नहीं ली इस प्रोजेक्ट को इस्टाब्लिश करने के लिए। इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए ये प्रोजेक्ट इस्टाब्लिश किया जा रहा है, लेकिन नाम ये दिया जा रहा है कि इससे किसानों को फ़ायदा होगा। मतलब बताया ये जा रहा है कि इससे इरिगेशनल बेनिफिट होगा काफ़ी ज़्यादा किसानों को, लेकिन असल में सेवेंटी परसेंट जो इलेक्ट्रिसिटी जाएगी इस प्रोजेक्ट से वो जाएगी यहाँ पे देखो नीचे N S P C L Bhilai को। इसका मतलब है N T P C SAIL power company limited. तो कोर्ट में है अभी इस प्रोजेक्ट से संबंधित मामला। आरोप ये भी लग रहा है सरकार पे कि प्रॉपर रूप से रिहेबिलिटेशन नहीं हुआ लोकल ट्राइबल लोगों का, जिनको डिस्प्लेस किया गया इस प्रोजेक्ट की वजह से, और कंपनसेशन उनको ज़्यादा मिलना चाहिए था क्योंकि वास्तव में ये प्रोजेक्ट जो है वो इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए है, ना कि किसानों के फ़ायदे के लिए। नेक्स्ट आर्टिकल हमारे देश के first aqua mega food park के बारे में है। देखो इन्फॉर्मेशन आप ये याद रखिएगा, हमारे देश का first aqua mega food park commission हुआ है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट है और इस डिस्ट्रिक्ट में टुंडरू विलेज में हमारे देश का पहला aqua mega food park commission हुआ है। अगर यू पी एस सी पूछे, देखो इस प्रकार का क्वेश्चन दो हज़ार सोलह में पूछा गया था कि फर्स्ट मेगा फूड पार्क कहाँ पे इस्टाब्लिश किया गया है, तो उसके बाद से ही संभावना बनी रहती है कि इस प्रकार का क्वेश्चन दोबारा से ना पूछ लिया जाए यू पी एस सी के द्वारा। खास बात देखो ये है कि इस फूड पार्क में फोकस किया जाएगा सिर्फ fish and marine products processing पे, मतलब सिर्फ जो मैरीन प्रोडक्ट्स हैं और फिशेज हैं उनकी प्रोसेसिंग होगी इस एक्वा मेगा फूड पार्क में, ये खास बात है। और इसे प्रमोट किया जा रहा है Godavari mega aqua food park private limited के द्वारा। जगह का नाम याद रखिएगा, वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट, आंध्र प्रदेश। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। शुरुआत से देख लेते हैं आज हमने क्या क्या डिस्कस किया। सबसे पहले हमने वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट के बारे में डिस्कस किया, हमने कुसुम स्कीम के बारे में डिस्कस किया, उसके बाद हमने डिस्कस किया dam rehabilitation and improvement project के बारे में। क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था ड्रिप प्रोजेक्ट से संबंधित। क्राइंग कीलबैक सांप की नई स्पीसीज है जिसे डिस्कवर किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। मोहर रिजर्वर प्रोजेक्ट के बारे में हमने डिस्कस किया और सबसे लास्ट में हमने डिस्कस किया first aqua mega food park के बारे में, वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश में ये इस्टाब्लिश हुआ है। तो thank you, thank you very much for discussion.